नमस्कार दोस्तों, pujashakti चैनल में आप सभी मेरे भाइयों और बहनों का बहुत बहुत स्वागत है। जय माता दी दोस्तों, आज जिस नए विषय पर हम चर्चा करेंगे उसके लिए काफ़ी सवाल आए थे कि हमारा जो धन है वो डूब जाता है, पैसा रुकता नहीं है, पैसे की बरकत खत्म हो गई, या कह सकते हैं जो मनी ब्लॉकेजेस होती हैं वो जीवन में बहुत देखने को मिल रही हैं। लाख कोशिशों के बाद भी धन की परेशानी बनी रहती है, आय होती है परंतु वो जो है जल्दी से ख़त्म हो जाती है। तो ऐसे पहले तो मैं आपको एक यहाँ पर आज कुछ नंबर्स दूंगी जिसके द्वारा आप जो है अपनी money blockage को पूर्ण रूप से जो है ख़त्म कर लेंगे। इसे आप money tips कह सकते हैं। इसे आप अपने जीवन में बिना किसी मतलब धन को खर्च किए हुए भी धन को आकर्षित बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। दूसरा, अगर इसके साथ आप थोड़ा और बढ़ाना चाहते हैं समृद्धि को, अपने धन को, अपने सोशल लाइफ के द्वारा आप जो है पैसे को अट्रैक्ट करना चाहते हैं, पावर को बढ़ाना चाहते हैं, तो कुछ एक उपाय भी बता देते हैं जिनके द्वारा आपके जीवन में आपके नौ ग्रह भी शांत हो जाएंगे और साथ ही साथ आपको जो है इंस्टेंट जो ब्लॉकेजेस हैं वो ख़त्म होकर मनी फ्लो बहुत बढ़ने लगेगा। आज हम जो बात करेंगे वो मेन जो ग्रह होंगे वो बुध ग्रह होगा और दूसरा जो होगा शुक्र ग्रह होगा। परंतु अगर आप पर कर्जा है, क्योंकि हमें अगर कर्जा हमारे पर बहुत हो गया है, हम पैसे दे नहीं पा रहे हैं किसी को, तो उसे भी पहले हमें समाप्त करना होगा, यानी वो ब्लॉकेज पहले हटाना पड़ेगा, उसके बाद मनी फ्लो जो है आगे से हमें आकर्षित करना होगा। तो अगर आप पर कर्जा है और वो कर्जा बहुत कोशिश के बाद भी आप जो है उतार नहीं पा रहे हैं, बहुत ज़्यादा दिक्कत आ रही है आपको, तो मंगलवार के दिन से आप जो है पैसा थोड़ा-थोड़ा करके जो भी आपका देनदार है उसे शुरू कर दीजिए। छोटी अमाउंट ही शुरू कीजिए, आप देखेंगे कि कर्ज जो है आप उतरने लगेगा, यानी मनी जो है आसपास से आने लगेगी, आपको लोग देने लगेंगे। अगर आपका भी कहीं पैसा डूब रहा है तो वो पैसे भी आपको मिलने लगेंगे ताकि आपका कर्जा उतरने लगे। तो जो भी व्यक्ति सच्चे दिल से चाहता है कि उसका कर्जा उतर जाए या कर्जा देना चाहता है वो लोगों को वापस और अपने जीवन से कष्टों से राहत चाहता है, तो मंगलवार का दिन आप हनुमान जी को याद कर लीजिए, उनकी आराधना कर लीजिए, हनुमान चालीसा का पाठ कर लीजिए, या ऐसे ही आप जो है श्री राम श्री राम कहते हुए जो है अपने हाथ से मंगलवार वाले दिन जो है कर्जा देना चालू कीजिए, यानी कर्जा आप उतारना चालू कीजिए। थोड़ा अमाउंट, मैं ऐसे नहीं कहूँगी कि आप बहुत बड़ा अमाउंट ले लें, छोटा सा अमाउंट, बहुत मिनिमम अमाउंट भी आप दे सकते हैं, परंतु मंगलवार से आप ये कार्य चालू कर दीजिए। आप देखेंगे कि फिर जो है बजरंग बली आपकी कैसे सहायता करते हैं, अपने आप ही आपका जो है कर्जा उतरने लगेगा, अपने आप ही रास्ते खुलने लगेंगे कर्ज कर्जा उतारने के लिए, तथा नए-नए विचार जो हैं आपके जीवन में आने लगेंगे, जिससे क्या होगा, आप मनी अट्रैक्ट करेंगे और आपका कर्जा भी उतरेगा, प्लस आपके घर में मनी फ्लो बढ़ेगा, समृद्धि आएगी। साथ ही साथ अगर जॉब प्रॉब्लम है या बिजनेस प्रॉब्लम है, बिज़नेस नहीं चल रहा है, जॉब नहीं चल रही है, तो वो ब्लॉकेजेस भी जो है रिमूव होंगे। अब हम आपसे बात करेंगे क्या आपको आज के जो नंबर्स हैं वो दिए जाएंगे और साथ ही साथ आपको कैसे यूज़ करना है। तो सामने आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, मेरे पास ग्रीन कलर का पेन है। आप स्केच पेन ले सकते हैं, आप ग्रीन जेल पेन ले सकते हैं, कोई भी पेन ले लीजिए। सेम जैसा ड्रॉ आगे किया हुआ है, जैसे आप देख रहे हैं स्क्रीन पर, जैसे मैंने लिखा है, एक हार्ट बनाया है पहले मैंने ग्रीन कलर से, उसके बाद मैंने कुछ नंबर्स लिखे हैं। वो नंबर्स आप कृपया ध्यान से देख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। नंबर सीक्वेंस जो होगा सेम ऐसे ही होना चाहिए, जैसे 808 यानी 808, 58 और देन जो थर्ड नंबर होगा वो 519 7148 और उसके बाद का जो होगा 520 यानी 520 आप ऐसे लिखेंगे और इसे क्लॉकवाइज आपको लिखना है। उसके बाद आपको इसके अंदर एक चीज़ लिखनी है। आप hindi में भी लिख सकते हैं, आप बंगाली में लिख सकते हैं, गुजराती में लिख सकते हैं, पंजाबी में लिख सकते हैं, मातृभाषा कोई भी हो, परंतु मन में विचार यही होना चाहिए, I am sorry, मुझे माफ़ करिए, प्लीज़ फॉरगिव मी, यानी मुझे मुझे माफ़ कर दीजिए, मुझे मुझसे जो गलतियां हुई हैं उन्हें माफ़ करिए। उसके बाद I thank you, I love you, यानी मैं मनी को कह रही हूँ, उसके बाद मैं परमात्मा को कह रही हूँ कि मैं आपका धन्यवाद करती हूँ या करता हूँ, मैं आपसे प्यार करता हूँ, मैं मनी को प्यार करता हूँ। इसके साथ दो तीन वर्ड्स जो हैं आप और जोड़ सकते हैं, परंतु बेसिक उसके लिए आपको यही लिखना है। इसके बाद आपने देखा होगा मैंने राइट साइड पर नाम और डेट ऑफ बर्थ के लिए जगह बनाई है। आप केवल उस जगह पर, जैसे मैंने नाम लिखा है, आ, जैसे मैंने नेम राइट किया है, वहाँ पर आप आपका पूरा नाम, जो भी आपका पूरा नाम हो, जैसे pujashakti, और उसके बाद आपकी जो भी डेट ऑफ बर्थ हो, जो भी हो, आप वो लिख दीजिए। आपको सिंपल और साधारण शब्दों में कृपया इतनी जो ये चीज़ है ये बनानी है, इस पेपर को आपको बनाना है। ये जो पेपर है, अगर आप प्लेन वाइट ले लेंगे या प्लेन रेड कलर का ले लेंगे, प्लेन येलो कलर का ले लेंगे तो और भी बेस्ट होगा। ये सिर्फ मैंने अभी आपको दिखाने के लिए जो है एक डायरी का यूज़ किया है। अब आपने जब ये लेटर कह सकते हैं, आप ये कह सकते हैं, आपकी विश कह सकते हैं, या मनी को अट्रैक्ट करने के लिए एक मंत्र कह सकते हैं, जो भी इसे पुकारना चाहें, इसे बना लीजिए और इसे जो है डेली देखिए, डेली इससे मतलब ये जो दोहराइए, ये वर्ड्स दोहराइए, इसे कहिए, बार बार इसे कहिए। रात को सोने जाने से पहले, ठीक जब आप सोने लगें, जब बहुत गहरी नींद आपको आने लगे, उस समय ये पेपर उठा के आप देख लीजिए पाँच मिनट और सो जाइए।
अगर ये कार्य आप कर लेते हैं तो आपके जीवन में आपको बहुत जल्दी ब्लॉकेजेस रिमूव मिलेंगे, आपके जीवन में नई नई अपॉर्चुनिटीज़ आएंगी। मैं ये नहीं कहूँगी कि आपको दो दिन में या चौबीस घंटे में असर दिखने लगेगा, परंतु हाँ, इसका असर जो है आपको with in eleven days, twenty first days, जैसे आपके आसपास का ऑरा होगा, जैसे आपके आसपास के वाइब्रेशन होंगे, आपके कर्म होंगे, उस हिसाब से आपको रिजल्ट्स मिलेंगे। परंतु रिजल्ट्स जो है हंड्रेड एंड टेन परसेंट इसके प्राप्त होंगे। ये जो वर्ड्स हैं ये बहुत अच्छे हैं, ये जो आपको नंबर मिले हैं ये बहुत अच्छे नंबर्स हैं और ये जो नंबर है ये बहुत कमाल करते हैं धन को आकर्षित करने में। आप इसका फ्रेम बनवाकर अपने पूजा घर में रख सकते हैं, अपने पर्स के अंदर रख सकते हैं, इसे आप जो है डेली अपने हाथ पर बना सकते हैं। किसी बिजनेस मीटिंग में जा रहे हैं या कहीं व्यापार पर जा रहे हैं, कहीं भी जा रहे हैं तो इसे अपने हाथ में बना लीजिए, परंतु ऐसी जगह बनाइए जहां पर कोई इसे देख ना सके। बनाना कहाँ है, आपको लेफ्ट हैंड का यूज़ करना है जहाँ पर एनर्जीज बहुत प्योर होती हैं। हम राइट हैंड का जो यूज़ है बहुत ज़्यादा करते हैं तो उसमें ब्लॉकेजेस हो जाती हैं, इसीलिए आपको लेफ्ट हैंड का यूज़ करना है इस कार्य के लिए। अगर आपको एक हाथ पर ड्रॉ करना है तो, अगर आप हाथ पर ड्रॉ नहीं करना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे, कागज़ पर बनाकर इसे आप फ्रेम करवा कर अपने घर में रख सकते हैं। आप जो है उत्तर दिशा का use करें, आप तिजोरी में रख सकते हैं, आप अपने पर्स में रख सकते हैं। मेंस जो है छोटा सा कागज़ बनाकर अपने पर्स में रख लें। आप देखेंगे किस तरीके से ब्लॉकेजेस जो है हटती हैं और हंड्रेड एंड टेन परसेंट जो है आपको आपकी मनी भी रिकवर होगी, मनी के नए स्रोत भी खुलेंगे और नई नई जगहों से आपको पैसा आने भी लगेगा। अब इसके साथ आपको बताते हैं कि धन को लेकर कई बार हम बहुत लापरवाही करते हैं, इसीलिए जो है धन कुछ लोगों के पास बहुत टिकता है और कुछ लोगों के पास आकर भी उनके पास जो है टिक नहीं पाता। यानी कि लक्ष्मी जैसे कहते हैं चंचल होती है, लक्ष्मी जी सच में बहुत चंचल होती हैं। इसके लिए क्या करना है आपको, जैसे मैंने बताया था बुधवार का दिन जो होता है हरियाली का दिन होता है, ग्रीनरी का दिन होता है, धन का दिन होता है, हरे हरे नोट कहे जाते हैं इस दिन। तो बुधवार के दिन हमें कभी भी जो है किसी बड़े धन का भुगतान नहीं करना चाहिए, किसी को पैसा देना नहीं चाहिए, कोई भी माल नकदी राशि ऐसे किसी से उधारी में नहीं लेना चाहिए। कोई भुगतान करना है तो या तो आप जो है मंगलवार वाला दिन use कर लीजिए या थर्सडे वाला दिन जो है use कर लीजिए या फ्राइडे वाला दिन use कर लीजिए, परंतु स्पेशली बुधवार वाला दिन अपने व्यापार में कोई सामान खरीद रहे हैं तो उस दिन आपको भुगतान नहीं करना है। और अगर आप उधारी का भुगतान कर रहे हैं तब तो भूलकर भी बुधवार का दिन जो है आपको उपयोग में नहीं लाना है, इस दिन का ध्यान रखें। बुधवार वाले दिन गाय को चारा खिला सकते हैं। बुधवार वाले दिन आप जो है अगर आपको कोई किन्नर मिलते हैं तो उन्हें दान कीजिए। आपके जीवन में अगर कोई अड़चन आ रही होगी व्यापार को लेकर तो विघ्नहर्ता गणेश जी जो हैं बहुत आसानी से आपकी जो ये जो परेशानियां हैं इनसे आपको छुटकारा दिलाएंगे। अब इसके अलावा क्योंकि हमने जो है ब्लॉकेजेस की बात कर ली, हमने उधार किस दिन देना है, उधार किस दिन लेना है, ये भी आपसे बात कर ली।
अब हम यहाँ पर बात करेंगे कि अगर आपको बहुत लगता है कि कार्यों में रुकावट बहुत आ रही है, कोई डील होने वाली है या कोई आपको लगता है बस जॉब लगने वाली है, जॉब नहीं लग रही है, ये मैं उन सभी भाई बहनों को भी कहूँगी जो सरकारी नौकरी के लिए भी ट्राई कर रहे हैं। उनका मन अगर जैसे आपको लगता है कि अब की बार मेरा सिलेक्शन होने वाला है, आप कोई एग्ज़ाम दे रहे हैं, हम क्रैक कर लेंगे, परंतु आप नहीं कर पाते, केवल कुछ नंबरों से जो है आपका पूरी मेहनत खराब हो जाती है, तो उन्हें क्या करना है? क्योंकि शनिवार का दिन जो है शनिदेव को समर्पित है, ये न्याय के देवता होते हैं। इस दिन हमें जो है नशा तो बिल्कुल नहीं करना चाहिए अगर आप जीवन में सुधार चाहते हैं तो। इस दिन आपको जो है मांस मदिरा के सेवन से ख़ास तौर पर बचना चाहिए अगर ये आपके जीवन में ये चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं तो। बार बार रुकावट आती है, दुर्घटनाएं बहुत होती हैं, कर्जा बहुत हो गया है, घर में बहुत ज़्यादा दुख बीमारी रहती है या झगड़े बहुत होते हैं, पति पत्नी के बीच में मतभेद बहुत ज़्यादा होने लग गए हैं, आपको आपकी हिस्से की प्रॉपर्टी भी नहीं मिल रही है, आपके जो बहुत प्रेम के जैसे आपके भाई बहन होते हैं वही आपकी प्रॉपर्टीज़ को लेकर बैठ गए हैं या वो धोखा दे रहे हैं, आपके सगे संबंधी आपको धोखा दे रहे हैं, तो इस समय पर आपको ये कार्य नहीं करना चाहिए। यानी आपको सैटरडे वाले दिन, वैसे तो नॉनवेज हमें नहीं खाना चाहिए, परंतु अगर आप खाते हैं तो हमें सैटरडे वाले दिन जो है मांस मदिरा का सेवन भूलकर भी नहीं करना चाहिए। इसके अलावा हमें जो है लोगों की मदद करनी चाहिए। अब मैं यहाँ पर ये नहीं कहूँगी आप बहुत सारा धन खर्चा करें, आप केवल ज़रूरतमंद जो लोग होते हैं उन्हें कुछ ना कुछ दे सकते हैं। कभी आपने गौर किया है जब आप कार ड्राइव करते हैं या स्कूटर से कहीं जा रहे होते हैं, गाड़ी से कहीं जा रहे होते हैं, तो आसपास आपके पास छोटे बच्चे आते हैं जो आपसे पैसे मांगते हैं, आपको उनको पैसे नहीं देने हैं, आप उसके अलावा उन्हें चॉकलेट्स दे सकते हैं, आप उसके अलावा उन्हें बिस्किट्स दे सकते हैं, आप ऐसा कार्य कर सकते हैं। इससे आपका बुध जो है बहुत उच्च का होगा, राहु केतु से आपको परेशानी जो दे रहे हैं वो मुक्त होगी, आपको कोई पूजा पाठ कराने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, शनि दोष जो है अपने आप आपका हटने लगेगा। इसके अलावा आप किसी असमर्थ व्यक्ति की मदद कर सकते हैं। ठंड के मौसम में अगर समर्थ है, मतलब आप कर सकते हैं, तो कंबलों का दान बहुत ज़्यादा मायने रखता है, क्योंकि हम किसी की ठंड से उसे रक्षा करें। देखिए, आप जब कोई दान करते हैं तो आप ये मत सोचिए कि आपके पैसे खर्च हो रहे हैं, आप इतना सोचिए कि आप इतने सामर्थ्यवान हैं या आपको भगवान ने इतना दिया है कि आप किसी की मदद कर रहे हैं। ये आपके कर्म होते हैं जो आपको आगे जीवन में बहुत काम आते हैं। आपको जब कोई बहुत बड़ी दुख बीमारी आती है तब यही आशीर्वाद जो है आपके काम में आते हैं। कई बार आपने देखा होगा बहुत लोग होते हैं जिनके पास धन भी बहुत होता है परंतु वो दुख बीमारी से बच नहीं पाते हैं, उन्हें वो कर्म भुगतने पड़ते हैं। पर कई बार ऐसे लोग होते हैं जिनके पास धन नहीं भी होता है तब भी वो बड़ी-बड़ी बीमारियों से बहुत आसानी से बच के निकल जाते हैं। तो यहाँ मेरा कहना सिर्फ इतना है कि आप अपने कर्मों को सुधारिए, आप जो है ये छोटी-छोटी चीज़ें करिए। बहुत ज़्यादा दान नहीं कर सकते हैं तो ज़रूरतमंदों को तेल का दान कर दीजिए ताकि उनका भोजन बन सके।
आप अगर उन्हें कुछ खाने की चीज़ें दे सकते हैं, शक्कर दे सकते हैं आप, आप सब्जियां दे सकते हैं, आप कुछ खाने पीने का जो भी जितना भी दे सकते हैं आप दीजिए। आप देखेंगे आपके जीवन में माता लक्ष्मी स्थायी होने लगेंगी, चंचल लक्ष्मी जो है वो स्थायी लक्ष्मी के रूप में परिवर्तित हो जाएंगी। छोटे-छोटे उपाय हैं, ज़रूर करिए अपने जीवन को सुधारने के लिए। तो भाइयों और बहनों, आज अपनी वाणी को यहीं विराम देते हुए मैं आशा करती हूँ आज का वीडियो आप सभी को बहुत पसंद आया होगा। हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय पर चर्चा करते हुए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सुनने के लिए। माता रानी आप सभी का जीवन बहुत सुखमय बनाए। धन्यवाद दोस्तों।